हेलो बच्चों, आज हम शुरू कर रहे हैं कक्षा 6 हिंदी का पाठ 3 नादान दोस्त। वसंत भाग 1 के इस पाठ में एक बहुत ही सुंदर कहानी है और आज हम इस कहानी के करेंगे कठिन शब्द। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला शब्द है ध्यान से। ध्यान से का अर्थ होता है बिल्कुल एक ही तरफ एकटक होकर, एकाग्र होकर। मालूम, मालूम करना होना, पता होना। सुध का अर्थ होता है होश या याद। कार्निस, ये एक अंग्रेजी का शब्द है जिसका अर्थ होता है छज्जा। जो दीवार का निकला हुआ हिस्सा होता है ना, उसे ही हम कहते हैं छज्जा। पर का अर्थ होता है पंख। और फुर्सत का अर्थ तो आप जानते ही होंगे, खाली समय। तसल्ली का अर्थ होता है सांत्वना या किसी को विश्वास देना। विद्वान का अर्थ होता है जिसे बहुत ज्ञान हो, मतलब जानकार। गर्व, गर्व का अर्थ होता है घमंड। पेचीदा, इसका अर्थ होता है मुश्किल। जिज्ञासा का अर्थ होता है जानने की इच्छा। जब कुछ नया जानने की इच्छा होती है तो उसे कहते हैं जिज्ञासा, और ये बच्चों में अधिक होती है। अधीर का अर्थ होता है जिसमें धीरज न हो, मतलब बेचैन। अनुमान लगाना मतलब अंदाजा लगाना, जो आप भी लगाते होंगे। चारा, ये पशुओं का भोजन होता है। मुसीबत का अर्थ है परेशानी और अंदाजा का अर्थ होता है अनुमान। तकलीफ का अर्थ है दुख, कष्ट या परेशानी। बेचारे, बेचारे कौन होते हैं? जो लाचार होते हैं, जिनमें बल नहीं होता, मतलब बलहीन। आखिर का अर्थ है अंत में। इंग्लिश में आप इसे कहते हैं लास्ट, ये वही आखिर है। फैसला, फैसला का अर्थ होता है निर्णय। प्रस्ताव, प्रस्ताव का अर्थ है अपनी तरफ से दिया गया सुझाव। और स्वीकृत का अर्थ है मंजूर होना। चाव से, जब हम खुश होकर किसी चीज को मन से करते हैं तो उसे हम कहते हैं चाव से। आंख बचाकर, आंख बचाकर हम कब करते हैं? जब हम कोई गलत काम करते हैं, झूठ बोलते हैं, मतलब कि छुपकर। तो आंख बचाकर का अर्थ हुआ छुपकर।
बगैर, बगैर का अर्थ होता है बिना। सुराख, सुराख का अर्थ होता है बच्चों छेद। ये सुराख कपड़े में हो सकता है, दीवार में हो सकता है। उधेड़ बुन, जब किसी बात को सोचते हुए हम उसके बारे में काफी सोच विचार करें किसी बात पर, तो उसे हम कहते हैं उधेड़ बुन। हल करना मतलब है रास्ता निकालना, किसी परेशानी का हल करना मतलब उस परेशानी का कोई उपाय या रास्ता निकालना। हिकमत, हिकमत का अर्थ होता है बच्चों रास्ता या उपाय। वहीं चालाक का अर्थ होता है होशियार, जैसे हम कहते हैं चालाक व्यक्ति या होशियार व्यक्ति। दफ्तर, दफ्तर को इंग्लिश में ऑफिस कहते हैं और हिंदी में कार्यालय। बहलाने का अर्थ होता है खुश करने के लिए। जब किसी व्यक्ति का मन दुखी हो या किसी बात पर अड़ा हो तो उसका मन उस बात से हटाने के लिए, मतलब बहलाने के लिए उससे जो बातचीत की जाती है वो होता है उसको खुश करने के लिए की गई बात, मतलब बहलाना। दम रोके मतलब सांस को रोके हुए, दम का अर्थ होता है सांस, तो सांस रोकना मतलब दम रोकना। मौका का अर्थ है अवसर। इंतजार मतलब प्रतीक्षा करना और हिफाजत का अर्थ होता है बच्चों सुरक्षा। तरफ अर्थ है और, जैसे हम कहते हैं की तरफ मतलब उसकी ओर। वक्त का अर्थ होता है समय। वरना का अर्थ होता है नहीं, तो जैसे हम वाक्य बोलते हैं नहीं पढ़ोगे, अगर आप नहीं पढ़ोगे तो ऐसा होगा, मतलब पढ़ो वरना ऐसा हो जाएगा। चिथड़े, ये शब्द फटे हुए कपड़ों के लिए इस्तेमाल में लिया जाता है। टहनी का अर्थ होता है पेड़ की शाखा या डाली। किवाड़ होता है दरवाजा। आहिस्ता का अर्थ होता है धीरे, तो आहिस्ता से का अर्थ हो गया धीरे से। चटनी करना मतलब जब हम किसी, जिस तरह से चटनी को बहुत ज़्यादा पीस दिया जाता है, मतलब उसको बिल्कुल बारीक कर दिया जाता है, तो जब किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा पीटा जाता है तो उसके लिए शब्द इस्तेमाल में किया जाता है चटनी करना। विश्वास का अर्थ है भरोसा या यकीन भी आप इसे कह सकते हैं। सिर्फ का अर्थ है केवल। कसूर का अर्थ है गलती या अपराध। मोहब्बत के मारे मतलब प्यार के कारण।
अगला शब्द है हिस्सेदार। हिस्सेदार का अर्थ होता है बच्चों भागीदार। वजह का अर्थ है कारण। फैसला का अर्थ होता है निर्णय और दरवाजा का अर्थ होता है किवाड़। मोहब्बत का अर्थ है प्रेम या प्यार। हिस्सेदार जैसा कि अभी हमने पढ़ा था, इसका अर्थ होता है भागीदार। यकायक मतलब कि अचानक, आपने सोचा ना हो और हो जाए उसे हम कहेंगे यकायक। संयोग से अर्थ है सहसा या अनायास ही, जिसकी आपने कल्पना नहीं की और वो काम अचानक हो जाए संयोग से। चीज अर्थ है सामान या वस्तु। सहमी हुई, सहमी का अर्थ होता है डरी, तो सहमी हुई का अर्थ हो गया डरी हुई। चेहरे का रंग उड़ना, तो चेहरे का रंग कब उड़ता है? जब हम डर जाते हैं, मतलब है डर जाना। और बच्चों ये एक मुहावरा भी है। उल्टे पांव दौड़ना, ये भी एक मुहावरा है जिसका अर्थ होता है देखते ही दौड़ पड़ना। उजला का अर्थ है सफेद। सोटी होता है बच्चों छड़ी। गुस्सा का अर्थ होता है क्रोध। और तरस का अर्थ होता है दया। जब हम किसी पर तरस करते हैं मतलब कि दया करते हैं। सजा, सजा का अर्थ होता है दंड। थामना का अर्थ होता है पकड़ना। रोनी सूरत, रोनी मतलब रोती हुई सी सूरत, तो रोनी सूरत का अर्थ हो गया रोने जैसा चेहरा। भीगी बिल्ली बनना अर्थ है डर जाना। ये भी एक मुहावरा है, भीगी बिल्ली बनना। अफसोस, अफसोस का अर्थ होता है दुख या पश्चाताप। जोग, जोग का अर्थ होता है बच्चों प्रयास करना या कोशिश करना। और सत्यानाश का अर्थ होता है सब कुछ बेकार हो जाना, मतलब नष्ट हो जाना।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी नई वीडियो से अपडेट होने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। और हाँ, वीडियो को शेयर करना न भूलें। Thank you.